अब दूसरे गैजेट को अगर हमें सेल करना है, जैसे यहाँ पर हम you are going to abroad हम अब्रोड जा रहे हैं। शिफ्ट कोई सामान घर का हम मोस्टली तभी सेल करते हैं जब हम शिफ्ट कर रहे हो। अब्रोड जा रहे हो, दूसरे स्टेट काफ़ी दूर पे हम शिफ्ट कर रहे हो। तो you are going abroad abroad you want to sell your L C D T V और ए सी तीन चीज़ हम रेफ्रिजरेटर ये भी हम सेल कर रहे हैं तो उसके लिए हमें लिखना है। और उदय या उदिता ये हमारा एड्रेस है। तो इन L C D T V का ए सी का और रेफ्रिजरेटर तीनों चीज़ों के बारे में हम लिख देंगे कब परचेज़ किया था और कौन सा क्या कलर है और उसकी जो कंडीशन है वो कैसी है और उसके साथ जो साथ में सामान आता है क्या वो कंप्लीट है कि नहीं है। जैसे कि एसी विद कवर है, उसका ये एमसीबी बॉक्स भी है, उसका फ़ैन भी है, सब कंप्लीट है उसका पूरा सेट। और रेफ्रिजरेटर में भी क्या नाम है ये रेगुलेटर विद रेगुलेटर है वो, यानी कि फिटेड है। और L C D T V इतने इंच का है एच डी है या एस डी है, कैसा है, तो ऐसे करके हम उसकी सारी फीचर्स लिख देंगे। अब available Samsung L C D T V thirty two inch का, वोल्टास का गोल्डन ए सी है डेढ़ टन का, और एक कैल्विनेटर का रेफ्रिजरेटर है two hundred three hundred twenty litres का, इमीडिएट फॉर ये सेल, इमीडिएट चाहिए हमें। ऑल आइटम एक्सीलेंट कंडीशन में है, bought only few months ago, इसने तो फ्यू मंथ्स ही लिख दिया है, वन ईयर फ्यू मंथ्स ऐसे करके लिख देंगे हम, चाहे स्कूटर बेच रहे हैं या कुछ भी। प्राइस नेगोशिएबल है या रीजनेबल, ये दूसरा वर्ड है रीजनेबल नेगोशिएबल। नेगोशिएबल का मतलब होता है कि बैठ बैठ करके बातचीत करेंगे, रीजनेबल का मतलब होता है कि उचित दर पर ही मिलेगा, और नेगोशिएबल भी है, यानी कि उचित तो है ही और कुछ बैठ के भी हम बात कर लेंगे। ओनर गोइंग अब्रोड, ये हमने रीज़न डाल दिया। हम आई या वी करके बात नहीं करते एडवर्टीज़मेंट में, क्योंकि मैं जा रहा हूँ, हम शिफ्ट हो रहे हैं, बहुत कम ऐसा एडवर्टीज़मेंट होगा जहाँ पर हम ऐसा यूज़ करते हैं। तो ओनर गोइंग अब्रोड, अगर ओनर की जगह कुछ और वर्ड चाहिए किसी और एडवर्टीज़मेंट में, तो एक वर्ड बताया था कैंडिडेट, कैंडिडेट या टीचर या नर्स, ऐसा कुछ भी, तो ये वर्ड्स हैं। उसके बाद इंटरेस्टेड पार्टीज़ में कॉन्टैक्ट ये एड्रेस पर और इस फ़ोन नंबर पर।